तो गाइस moto edge 40 neo एक ऐसा फोन बन चुका है जो कि ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज में it is one of the best demanded phone from the many consumers. लेकिन जब भी कोई फोन बहुत ज्यादा डिमांड में रहता है उसके साथ ही साथ में उसकी कॉन्स को लेके बहुत सारी अफवाहें और कुछ तो भाई सच्चाई भी होती है जो कि लोगों के दिमाग में चल रही होती है। तो इस फोन को भी लेके काफी सारे यहाँ पे कॉन्स बताए जा रहे हैं एंड इवन में काफी सारे जेन्युइन भी हैं। तो भैया कई बार ऐसा भी होता है कि कई जो कॉम्पिटेटिव कंपनीज होती हैं वो भी ऐसे रूमर्स फैलाती हैं कि हाँ भाई इस फोन में ये कौन है, वो फोन के साथ में मत आप जाइए, कोई और फोन आप लीजिए जो कि उनका खुद का फोन होता है। तो भाई आज की इस Video में ये सारे कॉन्स हैं, बेसिकली पांच ऐसे मेजर कॉन्स हैं जिनके बारे में बताया जा रहा है कि इस फोन के अंदर है और बहुत सारे लोग इस चीज को लेके चिंतित भी हैं। तो गाइस आज की इस Video में मैं उन्हीं सारे कॉन्स की बात करने वाला हूं। बेसिकली फाइव मेजर कॉन है जिसमें कि battery drain से लेके बीजीएमआई की performance से लेके इनके यहाँ पे सिक्योर फोल्डर को लेकर के और भी मल्टीपल सारी चीजें हैं इस फोन को लेकर के जो कि आज की इस Video में मैं एकदम क्लियर करने वाला हूं। तो चलिए गाइस इधर उधर की बात नहीं करते, सीधे करते Video को स्टार्ट। और हाँ, एक चीज मैं बताना चाहूंगा Video के स्टार्ट होने से पहले ही, डिस्क्लेमर मान लें कुछ भी, this phone has been purchased by me, I haven't been sponsored by any brand. यहाँ पे किसी भी ब्रांड ने मुझे कोई पैसे नहीं दिए हैं क्योंकि भैया बहुत कमेंट आते हैं, अगर मैं इसकी तारीफ कर दूं तब भी कौन अगर बताऊंगा तो बोलेंगे भैया किसी और ब्रांड ने दिए। तो भाई ऐसा नहीं है, मैं केवल आपसे सच यहाँ पे बताऊंगा। सबसे पहला जो यहाँ पे मेजर इशू बताया जा रहा है वो है इसके बैटरी का। तो भाई देखो यहाँ पे बैटरी के अंदर सबसे बड़ा इशू बताया जा रहा है कि भाई फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी है, लेकिन कई बार हम लोग यहाँ पे अगर आइडियली रात में फोन को केवल छोड़ देते हैं तो बहुत ज्यादा battery drain देखने को मिलता है। तो भैया इस चीज को टेस्ट करने के लिए ना सबसे पहले तो मैंने क्या किया कि मैंने कोई भी सिम इसमें लगाया नहीं, केवल यहाँ पे वाईफाई का नेटवर्क ऑन था, साथ में एनएफसी ऑन करके मैंने फोन को रात में फुल चार्ज करके मैंने छोड़ दिया। सुबह जब मैं उठा तो गाइस मुझे यहाँ पे हंड्रेड का हंड्रेड परसेंट battery चार्ज दिखी, मतलब कि कोई भी battery drain नहीं हुआ था उसके अंदर। मैंने भाई लोगों से बोला भाई ऐसा तो मुझे कुछ देखने को मिला नहीं। उसके बाद काफी सारे लोगों ने बोला कि भाई फाइव जी का सिम लगाओ, उसके बाद आपको सच्चाई पता चल जाएगी। तो मैंने कहा चलो भाई ये भी करके देखते हैं। तो गाइस मैंने यहाँ पे कल ही रात में इस फोन को फुल चार्ज किया और चार्ज करने के बाद में हमने इसके अंदर लगा लिया था अपना जियो का सिम और फाइव जी सिग्नल्स इसमें भरपूर आ रहे थे। उसके बाद मैंने रात भर में मैंने कुछ नहीं किया, इसको ऐसे ही एनएफसी भी मेरा ऑन था, ब्लूटूथ ऑफ था, वाईफाई मैंने कर दिया था ऑफ, क्योंकि फिर बाद में लोग ये ना बोले कि भैया आपका फोन तो वाईफाई से कनेक्टेड था इसीलिए नेटवर्क सिग्नल उसमें स्टेबल रहे होंगे और फाइव जी सिग्नल चला नहीं होगा। तो मैंने वाईफाई करके रखा था ऑफ, केवल मैंने यहाँ पे फाइव जी नेटवर्क यहाँ पे एनेबल करके रखा था। रात भर इसको ऐसे ही आइडली छोड़ दिया। सुबह मैंने देखा तो हंड्रेड परसेंट से नाइनटी एट परसेंट बैटरी थी। तो मैंने कहा यार ये भी तो इतना ज्यादा कोई बुरा हुआ नहीं, ठीक है। और उसके बाद मैं बताऊं, ये मैंने कल रात में ही किया है। तो गाइस अभी देखिए टाइम हो रहा है एक बज के इकतालीस मिनट और आपको दिखाता हूं, देखिए यहाँ पे मैंने स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन करके रखी है और देखिए फिफ्टी परसेंट बैटरी इसमें बची हुई है।
बैटरी यूसेज मैं दिखा दूं तो देखिए भाई 14 घंटे पहले मैंने फुल चार्ज किया था और तब से देख लीजिए रात भर जब ये आइडियली पड़ा रहा तो बिल्कुल भी केवल दो परसेंट का battery drain हुआ था। उसके बाद जब सुबह हुई छः बजकर के साढ़े छः बजे के आसपास से मैं फ़ोन को यूज़ कर रहा हूँ और अभी जाके पचास परसेंट बैटरी बची हुई है। तो अभी तो मतलब पूरा दिन पड़ा हुआ है, शाम तक की मेरी ये बैटरी चलेगी। और ऐसा नहीं है कि बस मैंने केवल कॉल ही लगाई हो और केवल इंस्टाग्राम थोड़ा बहुत यूज़ किया। मैंने यूट्यूब देखी है, मैंने सत्ताईस मिनट इस्तेमाल किया, इंस्टाग्राम भी मैंने सत्ताईस मिनट मैंने यूज़ किया है। अब मुझे ये नहीं समझ में आ रहा कि लोगों का जो battery drain था वो कैसा था। हाँ, मुझे एक चीज़ चीज़ भाई समझ में ना आ गई, जिन लोगों के साथ में भी ऐसा हो रहा है, मैं ये मान रहा हूँ कि भाई वो झूठ नहीं बोल रहे, वो सच बोल रहे होंगे, लेकिन उनके एरिया के जो फाइव जी कनेक्टिविटी है ना वो थोड़ी सी यहाँ पे फ्लक्चुएट हो रही होगी। और सबसे इंपॉर्टेंट बात बता दूं, इसके अंदर फाइव जी से फोर जी में ऑटो स्विच का ऑप्शन है नहीं, तो आपको स्विच करना पड़ता है और इसी की वजह से मुझे लग रहा है कि ज़्यादा battery drain होता होगा। अगर वो ऑटो स्विच होता तो अगर बाय the way fluctuations होते हैं फाइव जी के नेटवर्क में तो बहुत ही जल्दी वो फाइव जी से फोर जी में स्विच होता और आपकी battery drain होता नहीं। साथ ही में गाइस जो भी मैं आपको यहाँ पे स्टैट्स दिखा रहा था ये सब के सब 144 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट पे मेरी डिस्प्ले कंटिन्यूअसली सेट थी, तो उसके हिसाब से ही सोच करके चलिएगा। अगर आप यहाँ पे 144 हर्ट्ज से ऑटो पे स्विच करेंगे तो ऑब्वियस सी बात है आपकी बैटरी लाइफ ज़्यादा सेव करती हुई देखने को मिलेगी। एंड इवन यहाँ पे मैंने ऑटो ब्राइटनेस को, को मैंने करके रखा था ऑफ, यहाँ पे मैंने ब्राइटनेस रखी थी फुल डिस्प्ले की, मुझे फुल डिस्प्ले पे ही चलाना पसंद है, तो ये चीज़ को भी दिमाग में आप रखिएगा। तो मुझे भाई पर्सनली उतना ज़्यादा कोई battery drain तो देखने को नहीं मिला इसमें। और हाँ गाइस, काफ़ी सारे लोग भाई मुझे ऐसा भी कह रहे थे कि भाई बीजीएमआई में एफपीएस उतने स्टेबल नहीं रहते हैं क्या इसके, थोड़ा सा बीजीएमआई का रिव्यू भी आप कर दीजिए। देखिए मैं बीजीएमआई का रिव्यू अलग से आपके लिए लेकर के आ जाऊंगा, लेकिन अभी के लिए अगर मैं बता दूं बीजीएमआई का कंसर्न इसके अंदर, तो देखो मैंने अब यहाँ पे टीडीएम खेला है, एफपीएस मीटर के साथ में खेला है, कॉन्टिन्यूअस गेमिंग में मैंने दो गेम प्ले खेले थे, उसके अंदर मुझे कोई भी फ्रेम ड्रॉप नहीं देखने को मिला था। 58, 59, 60 एफपीएस इसी पे स्टिक करके यहाँ पे फ्रेम्स दे रहा था ये। लेकिन जैसे ही मैं यहाँ पे गेम प्ले पे गया, खासकर जब आप इवेंट वाले सेक्शन पे जंप करते हैं जहाँ पे बहुत सारे लोग एक साथ यहाँ पे कूद जाते हैं, तो होता क्या है कि वहाँ पे फ्रेम ड्रॉप्स होना लाजमी है। बड़े से बड़ा फ़ोन भी वहाँ पे फ्रेम ड्रॉप करता है, लेकिन जो बड़े से बड़ा फ़ोन होता है ना 55 एफपीएस या 54, 55, 56, 57 एफपीएस तक की नहीं जाता है। लेकिन इसके अंदर ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ में आपको सिक्स नैनोमीटर के आर्किटेक्चर पे बेस्ड डायमेंसिटी सेवन जीरो थ्री जीरो वाला प्रोसेसर देखने को मिल रहा है। तो भाई ये 50 एफपीएस से लेके 55 के बीच में ही ना रहता है, उससे ज़्यादा नहीं जो जाता। कभी कभी गाइस मुझे यहाँ पे देखने को देखने को मिला है कि जब आपका एक स्क्वाड से मल्टीपल स्क्वाड से जब आपकी फाइट हो रही होती ना, तो वहाँ पे थोड़े बहुत फ्रेम ड्रॉप देखने को मिलते हैं। और हाँ, एक चीज़ आपको मैं बता दूं कि अगर आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग करके आप गेम को रिकॉर्ड करना चाहें और आप सोशल मीडिया पे डालने के लिए ये सब आप करने की सोचें, तो भाई देखो मेरा तो एफपीएस मीटर ऑन था, स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी मैंने करके रखी थी ऑन, और उसमें बहुत ही गंदा लैग करता है। तो आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन करके शायद से बीजीएमआई में ज़्यादा अच्छा गेम प्ले कर नहीं पाएंगे। तो भैया वो वाला तो नहीं होगा, लेकिन हाँ कैजुअल गेमिंग अगर आप करते हैं तो उतनी कोई प्रॉब्लम इसमें देखने को नहीं आपको मिलेगी। और हाँ, कैमरे को भी लेके काफ़ी लोगों के बीच में डाउट था कि भाई कैमरा, कैमरे से पहले एक चीज़ मुझे आपको बतानी है। कई लोग मुझसे कह रहे थे कि इसके अंदर आ, कोई ऐप लॉक वगैरह नहीं है। भाई देखो मैं आपको एक बात बताऊं, इसमें ऐप लॉक है, इसमें एक सिक्योर सिक्योर फोल्डर के नाम से आता है शायद से, देखता हूं मैं, देखो इसमें शायद से एक ना सिक्योर फोल्डर के नाम से एक चीज़ आती है, वहाँ पे अगर आप जाएंगे तो वहाँ पे पिन सेट आप कर सकते हैं और उसके अंदर आप डिफरेंट एप्लीकेशंस को आप ऐड ऑन कर सकते हैं। और गाइस इसके अंदर जो भी एप्लीकेशन आप यहाँ पे डालेंगे ना, उसका जो डेटा होता है वो एकदम डिफरेंट होता है जो आपके नॉर्मल फ़ोन में पड़ा हुआ होता है। इसी के अंदर आपको यहाँ पे ऐड फ्रॉम गूगल प्ले देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपको एक अलग आईडी या फिर अपनी ही आईडी आप यहाँ पे लॉगिन करके आप कोई भी एप्लीकेशन को इंस्टॉल करेंगे वो केवल इसके अंदर दिखाएगी, बाहर नहीं दिखाती है। और हाँ, इसी के अंदर ही अगर आप चाहें तो अपनी फ़ोटोज़ वीडियोज़ को भी आप डाल सकते हैं जो कि आपके मेन वाले फोल्डर से हट करके ये इसके अंदर आ जाती है। तो ये सारी चीज़ें तो आपको इसके अंदर मिलती हैं। बहुत सारे जेस्चर्स के सपोर्ट भी हैं, जैसे ये चीज़ हो गया, और इसके ना अलावा भी बहुत सारे फीचर्स इसमें दिए हुए हैं। तो ये मत सोचिए कि प्योर एंड्रॉयड है तो आपको ये सारी चीज़ें नहीं मिलेंगी। हाँ, प्योर एंड्रॉयड है तो एक प्रॉब्लम है कि कॉल रिकॉर्डिंग आप इसमें कर नहीं पाएंगे, तो आपको कॉल रिकॉर्डिंग में गूगल आंटी बोलती हुई नजर आएंगी, इसके साथ में आपको कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। और हाँ, यहाँ पे कोई भी ऑलवेज ऑन डिस्प्ले नहीं देखने को मिलेगा, तो ये भी चीज़ है। इसके बाद गाइस हम लोग बात कर लेते हैं कैमरे की। देखो भाई यहाँ पे कैमरे में कई सारे लोग ऐसा बोल रहे हैं भाई सेचुरेशन बहुत ज़्यादा हाई है। जी हाँ भाई, सेचुरेशन हल्की सी हाई लगती है, लेकिन अगर आप सोशल मीडिया रेडी फोटोज़ चाहते हैं तो उतनी ज़्यादा कोई प्रॉब्लम वाली बात है नहीं, क्योंकि ह्यूमन का फेस कोई लाल वगैरह करता नहीं है। एक्चुअल में पहले क्या होता था कि जो शार्पनेस होती थी moto के फ़ोन्स में वो इतनी ज़्यादा करते थे जिसकी वजह से चेहरे पे भी ब्लेमिशेस और डार्क स्पॉट पड़ते थे, पर ये चीज़ अब हो चुकी है कंट्रोल्ड काफ़ी ज़्यादा। मुझे किसी भी फोटो में अप्रॉक्सीमेटली मुझे देखने को नहीं मिली है वो वाली चीज़, और चेहरा बहुत ज़्यादा लाल नहीं न करता है, इसीलिए मुझे ये कैमरा भी पसंद आ रहा है। और ख़ासकर जो फ्रंट सेल्फी कैमरा है तो भाई 4K recording front selfie camera में, वो भी इस प्राइस पॉइंट में कौन सा फोन देता है, जरा मुझे कमेंट करके बताइए आप। साथ ही में गाइस एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम है जो कि मेरे को लगती है कि इस फोन में, अगर देखिए इसके अंदर आप एंड्रॉयड में जाएंगे तो अभी भी जुलाई का चल रहा है अपडेट, मतलब जुलाई, अगस्त, सितंबर, अगस्त और सितंबर का अपडेट कहाँ है, मतलब आया नहीं, अभी तो अक्टूबर भी आ गया। तो मतलब आपने नया डिवाइस निकाला उसके अंदर जुलाई का अपडेट आप दे रहे हैं, तो ये भी भाई मुझे सही नहीं लगा। और थोड़ा सा इनका अपडेट्स का जो चीज़ें हैं ना वो थोड़ा सा लेजी रहती भी हैं, तो इसलिए बस एक यही एक चीज़ है जो कि मेरे दिमाग में हमेशा खटकती है, वरना तो मतलब ये फ़ोन तो अच्छा है। अगर ये लोग अपडेट प्रॉपरली हर महीने नहीं तो हर तीसरे महीने भी अगर दे दे प्रॉपर जो है तरीके से, तब पर भी अच्छा है। हालांकि इसमें एक आध दो अपडेट तो अभी आएंगी, और कंपनी ने तो बोला है भाई तीन साल के सिक्योरिटी पैच अपडेट है और दो साल का एंड्रॉयड अपडेट, लेकिन वो रेगुलर बेसिस पे सिक्योरिटी पैच अपडेट आते रहे तो वो ज़्यादा बेहतर लगता है ना। तो गाइस इन सब के अलावा भाई मुझे बाकी सारी चीज़ तो मुझे लगी ठीक ठाक। अगर आपको लगता है कि मैंने कोई कौन को मैंने मिस कर दिया है तो आप डेफिनेटली मुझे कमेंट सेक्शन में आप मुझे बता सकते हैं। फुल रिव्यू में मैं उसको भी कवर करने की कोशिश करूंगा, बहुत ही जल्दी लेकर के आने वाला हूं, ठीक है। तो चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। आपको पता ही है बहुत मेहनत लगती है सारे फ़ोन को परचेज करके रिव्यू करने में।